जय हिंद, जय Bharat and welcome to DEF Talks. This is Aadi Achint. Israel pretty much does it again. दोबारा से इसराइल ने बड़ी जबरदस्त सा दिन निकाला है और बड़ी बड़ी स्ट्राइक्स हुई हैं। लेकिन उस स्ट्राइक में जाने से पहले मैं आपको एक बड़ा अजीब सा एक इंसिडेंट बताता हूं, जहां पर ईरान के आईआरजीसी के साथ, आईआरजीसी के कुछ कमांडर्स के साथ एक हूतीस का बड़ा मेजर कोऑर्डिनेटर जो ईरान के साथ कोऑर्डिनेट करता था, मोहम्मद अब्दुल सलाम, वो जा रहा था एक हेलीकॉप्टर में और वेस्टर्न ईरान में उसका हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया। इसमें रूमर ये कहा जाता है कि भाई उसके पास एक पेन था जो वो पेन एक्सप्लोड करा और एक्सप्लोजन के चक्कर में पूरे हेलीकॉप्टर को डैमेज हुआ और वो वो कहीं ना कहीं नीचे गिर गया। देखिए, अभी जो पेजर्स का एक इंसिडेंट हुआ था उसके बाद से ऐसे ऐसे रूमर्स तो काफी चलेंगे। कोई भी चीज अगर कोई इधर उधर खराब जाती है तो आपको ये चीज दिखेगी कि भाई किसी का पेन एक्सप्लोड हो गया, किसी का मोबाइल एक्सप्लोड हो गया, ये चीजें तो ऑब्वियसली चलेंगी। बट इसकी कोई हमको कंफर्मेशन नहीं है कि भाई ये एक्चुअली पेन के चक्कर में कुछ आगे हुआ है, तो we'll have to see exactly what is happened. फिर टाइम के बाद आपको थोड़ी बहुत न्यूज दिखेगी and let's see what comes out of it. But कल इसराइल की तरफ से एक मोटा अटैक किया गया हूतीस के ऊपर। जैसे मैंने आपको पहले बताया था, इसराइल के तीन तीन एनिमीज हैं जो ईरान के प्रॉक्सीज हैं और तीन एच बोलते हैं उनको, हमास, Hezbollah और हूतीस। हमास को तो पूरी तरह से बर्बाद करके रखा हुआ है गाजा के अंदर। Hezbollah का आपने देखा ही है, लीडरशिप को पूरी तरह से गायब कर दिया है और अभी बचा है हूतीस, जिसने थोड़े टाइम पहले इसराइल के ऊपर रॉकेट अटैक्स और मिसाइल अटैक्स करने की कोशिश करी थी और एक आधी जगह पे वो सक्सेसफुल भी हो गया था। तो ये भी कल हुआ। उस जो हूतीस के एक यमन के पोर्ट के ऊपर जिसका नाम है होदेदिया, उसके ऊपर एक मैसिव अटैक हुआ। ये पोर्ट के ऊपर अलेजेडली ईरानियन सारे जितने भी ये हथियार वथियार आते थे हूतीस के पास, जिससे ये अटैक्स कैरी आउट करते थे इसराइल के ऊपर, रेड सी के अंदर on the shipping lines and ये चीजें होती थी। उनके पोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर को, उनके ऑयल रिजर्व्स को काफी हद तक डैमेज हुआ है कल और बड़े बड़े एक्सप्लोजन 2000 पाउंड के बॉम्ब्स वहां पर फेंके गए थे। देखिए, अगर इसराइल को कोई ऐसी स्ट्राइक करनी हो तो he has to cross through many other territories, many other air spaces, Saudi Arabia, Jordan, just to name a few. But the point is कि भाई इसराइलीज इतना दूर अपने आप तो कुछ कर नहीं सकते क्योंकि उनको रिफ्यूलिंग की जरूरत पड़ेगी उस रीजन के अंदर। आप एक झटके में जाके रेड करके वापस आना थोड़ा डिफिकल्ट पड़ता है एक जहाज के लिए। करीब 2600 से 3000 किलोमीटर का आपका डिस्टेंस हो जाता है, which is a large distance. तो ऑब्वियसली कोई और कंट्री भी इन्वॉल्व होगी, मोस्ट लाइकली अमेरिका। बट पहले हमको पता चला था कि इटालियंस वर इन्वॉल्व, कभी एक बारी फ्रेंच ने रिफ्यूलिंग करी थी, तो एक बारी इजिप्शियंस की तरफ से भी रूमर चला था, बट कुछ कंफर्मेशन नहीं आई थी कि भाई उन्होंने भी रिफ्यूलिंग करके दी थी। इस बारी किसने करा था अभी तक कुछ पता नहीं चला है, but it is confirmed that Houthis के ऊपर एक मैसिव अटैक किया गया है। कुछ और न्यूज निकली है अबाउट Hezbollah के जो वो बड़ा सा जो स्ट्राइक हुआ था उसके अंदर इसराइलीज ने करा कैसे है, तो उसके ऊपर भी काफी हद तक एक न्यूज निकली है कि भाई जो फ्रेंच एक न्यूज़पेपर है ला पेरिसियन, उसने एक चीज रिपोर्ट करी है कि एक ईरानियन स्पाई था जिसने इसराइल को बताया about the location of Nasrallah और जहां पर वो था उसके हिसाब से फिर इसराइल ने वो कैलकुलेट करके एक स्ट्राइक करी है। एंड उस स्ट्राइक के भी फोटोग्राफ दिखी हैं, आपको दिखेगा कि 20 25 30 फुट का लंबा गड्ढा वहां पर, जहां पर नीचे वहां पर इनका बंकर था, जहां पर Hezbollah के चीफ हसन नसरल्लाह की डेथ हुई है।
नाउ इजरायलीज ने जो स्ट्राइक करा, कई अभी जो इनिशियल रिपोर्ट्स आती हैं उनकी बॉडी मिल चुकी है और उसका अभी फ्यूनरल व्यूनरल की बात चल रही है, लेकिन उस बॉडी मिलने से कुछ पता चला है कि भाई वो एक्सप्लोजन के चक्कर में नहीं मरे, he basically got suffocated under the entire, वो जब बिल्डिंग नीचे गिरी तो ऑब्वियसली निकलने की uh, मुश्किल ही होता है वहां से, and this is was the cause of death. Now देखिए uh, बड़ा ही एक इंटरेस्टिंग चीज चल रही है। मैंने आपको जैसे बताया, before I go into the rest of the things, मैं आपको बताऊं कि अभी ईरान ने बेसिकली फ्रांस को बता, बोला है कि लेबनान और इसराइल से बात करो ताकि एक एक प्लेन हम भेज सकें, ताकि आईआरजीसी वाले जाके नसरल्लाह और जो दूसरे आईआरजीसी वाले बंदे वहां पर इस स्ट्राइक में मरे हैं उनकी बॉडीज निकाल के नजफ के अंदर वहां पर जहां पर भी उनको आ, उनको बरियल वरियल देना है, जो भी सेरेमनी करनी है वो कर कुरा के खत्म करें। Because at the end of it you must realise, तो एक चीज आपको समझनी पड़ेगी कि ये जो चीजें चल रही हैं, this is of a plan tactic. Israelis ने पहले हमास को खत्म करा, फिर अभी Hezbollah पे टारगेट किया था थोड़े टाइम पहले, अब इन लोगों की अटेंशन शुरू हुई है हूतीज के ऊपर। तो ये पूरा गेम चल ही रहा है। अब देखिए, जो ईरान के रेवोल्यूशनरी गार्ड की तरफ से एक स्टेटमेंट आया कि जितने भी Hezbollah के कमांडर्स हैं उनको रिप्लेस कर दिया गया है। बट यहां पर मैं आपको बताऊं कि एक और रूमर चल रहा है कि ईरान अपने फोर्सेस भेजने के लिए सोच रहा है लेबनान के अंदर, ताकि इस सिचुएशन को अंडर कंट्रोल करा जाए और कहीं ना कहीं इसराइल के ऊपर जो भी टारगेट्स वार्गेट्स करने हैं वो चीज आगे लेके जाई जाए। क्योंकि ईरान को ये चीज पता है जितने पूरे इसके कमांडर्स उड़ा दिए हैं तो ऑब्वियसली कमांड स्ट्रक्चर जो है इनका पूरा खराब हो रखा है और किस तरह से उसको रिस्ट्रक्चर करना है वो तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि एकदम से खत्म नहीं कर सकते इस चीज को, बिकॉज ईरान ने काफी एफर्ट लगाया, काफी पैसे लगाए हैं इनके ऊपर और इनके ग्राउंड फाइटर्स अभी भी हैं। कमांड स्ट्रक्चर टूटा है बट जो फाइटिंग कोर इनकी है वो अभी भी इंटैक्ट है। हाँ, उनके चार पांच हजार पे पेजर के अटैक जरूर हुए थे जिसमें काफी हद तक डैमेजेस काफी लोगों को हुए थे, but that is not the end of Hezbollah, that's something that we need to understand. कल ही एक रॉकेट अटैक करा है Hezbollah ने इसराइल के ऊपर एंड वो चीज रिपोर्ट भी हुई है। तो रॉकेट अटैक्स हो रहे हैं Hezbollah की तरफ से, बट क्वांटम थोड़ा छोटा हो गया। पहले सौ, डेढ़ सौ, दो सौ रॉकेट्स होते थे, अभी पचास साठ रॉकेट्स के करीब आ चुका है। तो ऑब्वियसली उनकी एक कैपेबिलिटी नीचे आ चुकी है। अली खोमेनी की तरफ से एक ट्वीट आता है कि भाई जो मुसलमान है दुनिया के अंदर उनका एक ऑब्लिगेशन बनता है कि हमारी हेल्प करें और Hezbollah के साथ जो हुआ उसको कंडेम करें और जितने भी असिस्टेंस वो दे सकते हैं वो दें, ताकि हम इस चीज को दोबारा से स्टार्ट कर सकें। देखिए, इसको दो तरह से इंटरप्रेट कर सकते हैं। One is he is actually genuinely asking for help, और दूसरी तरफ से ये भी बोल सकते हैं कि भाई हमारी हालत खराब है, कुछ करो यार, नहीं तो बैंड बज जाएगी यहाँ पर। So you can look at it, and ये चीज जैसे जैसे टाइम खुलेगा you will come to know exactly what the game is. ये भी पता चला है कि खमेनी साहब आजकल बड़ा डीप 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 बंकर के अंदर जाके बैठे हैं, क्योंकि उनको भी डर लगा हुआ है कि इजरायलीज का कहीं ना कहीं ईरान के अंदर भी इन्फिल्ट्रेशन ना हो। मैं ये क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि देखिए अगर आप देखेंगे जब अली खमेनी, वो जो अली खमेनी जो अभी डर के बैठे हुए हैं, और इनका डर कब से स्टार्ट हुआ? जब इस्माइल हनिया जो हमास के चीफ थे उनको ईरान के अंदर उड़ाया गया था। जब वहां पर उड़ाया गया था तो एक ये रूमर निकला था कि जो इनकी आईआरजीसी है, ईरानियन रेवोल्यूशनरी गार्ड कोर, उसको इन्फिल्ट्रेट काफी हद तक इजरायलीज ने कर दिया है and there is information coming from Iran about various activities and उसको लेके इजरायलीज कुछ काम कर रहे हैं। दूसरी तरफ से अगर आप देखें, इजरायलीज की एक यूनिट है जिसको बोलते हैं nine nine zero zero, ninety nine hundred एक यूनिट है जो ये टेक्निकल एविडेंस उठाती है। They basically track mobile phones, they track satellite data, they track drones, they track terabytes of information and उसके बाद वो कुछ क्रॉस कनेक्शंस करके देखते हैं, कुछ चीज जब वियर्ड दिखती है उनको ट्रैक करके देखते हैं उसको, and then they try and find out कौन है क्या है, रिकंफर्म करते हैं and they take the strike forward. So this is what is actually happening now. देखिए, जो एक आईआरजीसी ने एक उनका कमांडर मारा था लेबनान में, उसको फाइनली जाके एक्सेप्ट करा है, अब्बास नीलफोरोशान उसका नाम है, एंड वो मरा था इस स्ट्राइक के अंदर, तो उसको भी एक्सेप्ट करा है कि भाई ये हाँ ये, ये ठीक ठाक के बराबर हो गया है इसका। ईरान की जो स्ट्रैटेजी थी कि भाई लेबनान को यूज किया जाए इसराइल के अगेंस्ट में ताकि वो थोड़ा दूर रहे और लेबनीज इनके साथ लड़ता रहे और जो लेबनीज Hezbollah है उसके साथ लड़ता रहे ताकि उसके ऊपर ज्यादा कुछ इंपैक्ट ना आए, जो रिटेलिएशन आए वो Hezbollah की तरफ ही आए। बट देखिए Hezbollah है शिया, अब ईरान को एक वो रिलीजियस वो चीज भी बनती है कि भाई शिया को ये लोग अबैंडन नहीं कर सकते जिस तरह से हमास को इन लोगों ने अबैंडन कर रखा है। जब तक ये पूरा गेम खत्म नहीं होता, इजरायलीज की जो नॉर्दर्न सेटलमेंट्स है वो सेटल डाउन नहीं होंगी, क्योंकि जब तक ये Hezbollah का थ्रेट बना रहेगा तो नॉर्थ में जो साठ सत्तर हजार लोग इसराइल के वहां पर निकले हुए हैं वो वहां पर वापस नहीं जा पाएंगे। यहाँ तक कि सेवन सदर्न लेबनान में भी काफी हालत खराब है इस टाइम पे and a lot of people have actually evacuated from that area. एक और बड़ी इंटरेस्टिंग सी कल एक वीडियो निकला अल अरबी अरबिया न्यूज चैनल पे, जहां पर एक मोहम्मद अली हुसैनी, एक शियाई क्लेरिक हैं लेबनान, उन्होंने एक बड़ा जबरदस्त स्टेटमेंट दिया। उन्होंने बोला कि साहब देखो, जो हसन नसरल्लाह को बड़े क्लियरली कई लोगों ने बोला था कि साहब अपनी विल लिख लो, अपने बच्चों को जरा यहां से निकाल लो, क्योंकि ईरान ने आपको बीट्रे कर दिया है, ईरान को कुछ इस बदले में मिल रहा है और इस चक्कर में आपका पूरी तरह से बिट्रेयल हो चुका है एंड आप अभी ज्यादा टाइम के मेहमान नहीं हो। ये चीज बड़ा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि अगर ऐसी चीज है जिसके बारे में काफी टाइम से लोग बात कर रहे हैं कि कहीं भाई ईरान ही तो नहीं बदल गया, एक एक करके बंदे उड़वा रहा है, एक तो अभी इस्माइल हनिया को उड़वाया, अभी तो Hezbollah को उड़वाया, तो एक तरफ से तो वो स्ट्रेंथन स्ट्रेंथन कर रहा है, लेकिन बैक एंड पे ये चीजें भी कर रहा है जहां पर इसके अपने प्रॉक्सीज अब जाना शुरू हो चुके हैं। So we don't know what's happening, but ये एक ऐसा स्टेटमेंट अल अरबिया न्यूज चैनल के ऊपर कल प्रोजेक्ट हुआ था, मेरे पास इसका वीडियो भी है, ऑल्दो मैं चलाना नहीं चाहता कॉपीराइट के इश्यूज में, अदरवाइज प्रॉब्लम्स होती हैं हमको, आपको सबको पता ही है। सो, यहाँ पर देखिए मैं वापस जाता हूँ, इसराइल ने जो एयर स्ट्राइक करी है यमन के अंदर, जहां पर हूतीज का स्मगलिंग का पूरा रोल था, ईरान से वेपन्स वेपन्स आते थे, काफी कुछ होता था वहां पर, एंड उस जगह को भी टारगेट किया गया है।
एक और एयर स्ट्राइक हुई, अभी कंफर्म नहीं हुआ इसराइल ने करा कि यूएस ने करा, but most likely it is done by Israel, जहां पर general Maher Assad, commander of the Syrian fourth army, उस जो ब्रदर हैं बशर अल असाद के, वो most likely has been eliminated in a strike which happened in Syria. तो चारों तरफ there is something और द अदर हैपनिंग। और एक और स्ट्राइक हुई जो एक ड्रोन अटैक हुआ है यूएस लेड ग्लोबल कोएलिशन से, जो एक जिसमें दो ईरानियन आईआरजीसी गार्ड्स को मारा गया है ईस्टर्न सीरिया में। एक जगह का नाम है देर एज़ोर, जहां पर इनको मारा गया था। जो ये कॉन्वॉय वेपन्स का लेके जा रहे थे, किस तरफ लेके जा रहे थे, कहां लेके जा रहे थे, ये अभी तक कुछ पता नहीं चला है, but this strike has been confirmed that something of this sort has happened. Now देखिए, आपको बताऊं, आईआरजीसी के जो ईरान का एक नजरिया होगा यार, it can't look like a coward, because otherwise अगर ये रिटेलिएट रिटेलिएट नहीं करेंगे तो दो ऐसे इंसिडेंट्स हो जाएंगे जहां पर ईरान के घर में घुस के मारा गया और ईरान के बंदों को मारा गया और ईरान कुछ कर नहीं पाया। पहले वाला इस्माइल हनिया था जहां पर बड़ी बड़ी बातें की गई लेकिन कुछ आगे हुआ नहीं है। So let's see how this game goes forward, क्योंकि इजरायलीज इस टाइम पे बड़ा फुल ऑफ कॉन्फिडेंस चल रहे हैं और कई लोग ऐसा बोलते हैं कि ईरान को वो प्रोवोक कर रहे हैं in creating an incident so that Israel और ईरान का open out all out type एक वॉर टाइप हो, जहां पर इजरायली जो ईरान के साथ करना चाहते हैं वो करें। Let's see how this game goes forward, but most likely जो मेरे को लगता है इजरायलीज सदर्न लेबनान में तो जाएंगे जाएंगे, जो उनको क्लियरेंस ऑपरेशंस वहां पर करने हैं, that is something I see happening going forward. Iran का क्या रिएक्शन आता है, विल ईरान बैक ऑफ, कि ईरान भी मिला हुआ है इस गेम के अंदर, इसके बारे में कुछ अभी कुछ है नहीं, बट एक ये जो स्टेटमेंट आया था ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। Thank you so much for watching this update guys. इसके ऊपर मैं नजर बनाए रखूंगा और आपको अपडेट जरूर करता रहूंगा। ये वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को अगर आपने नहीं करा है। Most importantly share this with your friends and families. And of course yes, आज दोपहर में मैं आपसे मिलूंगा एक अपडेट पे बांग्लादेश के बारे में, और रात को हम बात करेंगे संजय दीक्षित जी से, क्या हिंदू पूरी तरह से जगना शुरू हो गया है कि नहीं। थोड़ी सी बात हमने अभिषेक जी के साथ करी थी, उस बात को हम आगे लेके जाएंगे आज रात को दस बजे। सो बिल्कुल मत भूलिएगा ज्वाइन करने के लिए। एंड यस, आप लोग इस चैनल की तरफ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं क्यूआर कोड या फिर पेपैल या फिर सुपर स्टिकर सुपर चैट्स के साथ। जय हिंद, जय भारत।